चिपा है क्या? कैक्टस? लेकिन मैं इसका क्या करूँगी? अजीब? और मेरे पास क्या है? मेरा भी कैक्टस अजीब है क्या हमें वाकई उन्हें खाना है? यह बहुत काटेदार है मुझे तो पता भी नहीं है मुझे लगता है कि पहले यह जाचना होगा कि उनकी सुन्या कितनी काटेदार है ऐसा करने का त्यवल एक ही तरीका है अजीब है? यह बिल्कुल नहीं चुपता है यह चॉकलेट है जैक तुम्हें पता नहीं कि मैं कितनी खुश हूँ मुझे काटेदार कैक्टिस के साथ उलजना नहीं पड़ेगा क्योंकि मुझे एक चॉकलेट मिली है और यह बहुत स्वादिस्ट है मुझे नहीं पता था कि ऐसी चीजे भी होती है अगर तुम्हारा कैक्टिस चॉकलेट से बना है तो मेरा भी ऐसा ही होगा तुमने मेरे मन में उमीद जगा दिया है आखिरकार मैं खुछ स्वादिस्ट खाऊंगा आउ क्या हुआ जैक तुम क्यों चिला रहे हो तुम्हें क्या हुआ तुम्हारी नाक लाल क्यों है यह सब उस बेवकुफ कैक्टिस की बज़े से है मेरी सहायता करो हाँ यह हर जगह है नाक पर काटे जीप पर काटे हर जगह काटे बेचारा जैक मैं सोच भी नहीं सकती कि तुम्हें कितना दर्द हो रहा होगा लेकिन अब यह काफी बहतर है तुम्हारी वज़े से धन्यवाद लेकिन मैं वैसे भी स्कैक्टस से निपट लूँगा और कोई काटा मेरी लिए बाधा नहीं बनेगी क्योंकि उन्हें सिर्फ उड़ाया जा सकता है और सही आकार का एक ठुकड़ा हमेशा एक अच्छी पुरानी कुलहारी से काटा जा सकता है मुझ पर नहीं वाह, क्या निशाना है तुम बहुत अच्छा कर रहो जैक धन्यवाद लेकिन सबसे मुश्किल काम अभी बाकी है अब ये चीज खाने की जरुवत है कितना घिनावना है चलो जैक, करो बहुत बढ़िया मुझे तुम पर विश्वास है तुम कर सकते हो जैक एक चैंपियन है जैक चैंपियन है चलो बस थोड़ा सा बच्चा है सच मुझे एक दो बाइट पूरे, तुमने कर लिया यह उस तस्विर में कैक्टस है मैं एक और कैक्टस बरदास नहीं कर सकता ओ, ऐसा लगता है कि जैक को मेरा जहंडा पसंद नहीं आया चलो देखे कि हमें क्या ट्रिट्स मिले है अरे वाह, यह चॉकलेट आइसक्रीम है स्वादिस्ट लेकिन मेरे पास साधान मकई है मुझे उमीद है कि यह चॉकलेट के साथ ज्यादा स्वादिस्ट होगा लेकिन चॉकलेट आइसक्रीम अभी मेरे मकई से ज्यादा स्वादिस्ट है बेशक, लेकिन सुजी तुम आज इस आइसक्रीम को सूंग सकती हो मुझे लगता है कि अगर चॉकलेट आइसक्रीम में थोड़ी और चॉकलेट मिला दे तो ये दुगनी स्वाधिस्ट हो जाएगी मुझे ऐसा लगता है कि मैं उसके साथ बिल्कुल खुश रहूँगी ठीक है और बहुत स्वारी चॉकलेट आइसकिन जैसे कोई चीज नहीं होती है काश मैं एक ही बार में सब कुछ खापाती ये बहुत स्वाधिस्ट है मैं सच में इसका मज़ा लेना चाहती हूँ मैं तुम्हें देखना नहीं चाहती एमा तुम इतना कश्ट क्योट आ रही हो इसने कहा कि मुझे कोई दिक्कत है मैं इस आइस्ट्रीम के हर बाइट का मज़ा ले रही हूँ हलाकि कमरा ठंडा हो गया है या ये सिर्फ मुझे लग रहा है क्या मुझे खिड़की बंद करनी चाहिए वाँ ये स्वाध तो बस एमा पूरी तरह जम गई है और मैंने तुम से कहा था कि आइस्ट्रीम के साथ मजाक मत करो ये बहुत खतरनाग है लगता है कि बची हुई आइस्ट्रीम अब मेरी है ये अच्छा है लो मैं फिर आ गई तो ये फिर से मेरा है ये मत सोचो कि तुम मुझे से इतनी स्वाधिस चीद चुरा सकती हो मैं इसे कभी नहीं दूँगी बेतर होगा कि जल्दी अपने बेस्वाध मकई के खाने के लिए तयार हो जाओ ये तुरान बेस्वाध क्यों हो गया शायद चॉकलेट फाउंट्रन इसे कुछ खास में बदल देगा मुझे पताई कि चॉकलेट आम तोर पर बहुत कुछ करने में सक्चम होती है तो कैसा है कैसे मदद मिली नहीं यह भयानक है मकई खाने के बारे में आखिर किस ने सोचा था हाला कि मेरे पास एक आईडिया है मकई से एक बहुती स्वाधिस चीज बनती है आम तर पर वही से सीनेमा में खरीटते है लगता है कि मुझे पता है कि तुम किस बारे में बात कर रही हो बेशक क्योंकि मैं अभी साधरन मके के दानों को असली पॉपकोर्ण में बदलने जा रही हूँ मैं इसे असले बेल्डिंग मशीन के साथ करूँगी अच्छा है कि पापा ने मुझे इसका इस्तिमाल करना सिखाया ओ यह अच्छा दिख रहा है पॉरा तयार तेखो कितना सुन्दर है अब पॉपकोर्ण को केवल बकेट में डालना ही बचा हुआ है इसलिए यह खाने के लिए और अधिक दिल्चस्प होगा मुझे पहले से यह अंदाजा हो रहा है कि कितना स्वादिश होगा जब मैं इसे चौक्रिक पॉपकोर्ण बनाओंगी जब सोचो यह कैसा होगा मुझे तो सोच कर भी स्वादिश लग रहा है है यह खाने का समय है मैं कबसे कुछ स्वादिश खाना चाह रही थी पॉपकोर्ण मेरी सभी अपेक छाओं को पार कर गया तुम्हारे पास इतने सारे पॉपकोर्ण है शायद तुम इसे मेरे साथ शेयर करोगी नहीं मैं इसे खुद खाऊंगी ठीक है फिर मुझे यह पॉपकोर्ण कुमसे जबरदस्ती लेना होगा यह मुझे दो तुम्हें अपने दोस्तों के साथ शेयर करके खाना चाहिए तुमने क्या किया अब सारा पॉपकोर्ण चेबल पर होगा लेकिन बालती वही गिरी जहां उसे होनी चाहिए और मेरे पास इतना स्वादिश पॉपकोर्ण है और मुझे टेबल से खाने में कोई दिक्कत नहीं है चैक रुको चलो रॉक पीपर सीजर से पता करें कि सबसे पहले धकन कौन खुलेगा रॉक पीपर सीजर शोट उरे मैं जीती तो पहले मैं पता लगाऊंगी कि यहां क्या स्वादिश चिपा है अरे वाँ च्रॉपक स्ट्रॉबेरी स्वादिश और सुन्दर दोनों लगबग उप्योगी भी वाँ मुझे भी वो चाहिए पेशक मेंने केबल स्वादिस्ट है बल्गी बहुत सुगंदित भी है मैं बस जल से जल सभी बेरीस को अपने मुँ में भढ़ना चाहती हूँ लेकिन इससे पहले में असली जगलिंग मास्टर क्लास दिखाऊंगी जगलिंग बहुत मज़ेदार मास्टर क्लास तुम्हारा पूरा चेरह मस दिख रहा है पता नहीं मुझे कौन सी स्वादिस्टीज मिलने वाली है अरे वाह असली स्ट्रॉबेरी अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि कैसे जगलिंग की जाती है अनारी मैं अकेली नहीं हूँ जो यहाँ जगलिंग नहीं कर सकता बतकिस्मती से मैं नहीं कर पाया लेकिन मेरी बेरी स्वादिस्ट है हाँ घर्मी का स्वाद वैसे मेरे पास एक बहुत अच्छा आइडिया है तुम्हारे आइडिया के कारण मैं क्यों भूब तू यह कच्रा फैक्ना बन करो बस करो यह मजात नहीं है मेरे बालों में यह स्ट्रॉबेरी टेल्स फस गई है जैक इसे रोको तुम किसलिए चिला रही हो मेरा हो गया मेरे पास अब यह अच्छा आइडिया है मैं स्ट्रॉबेरी मिल्कशेक बनाऊंगा मिल्कशेक? मुझे भी चाहिए सही बात है मिल्कशेक सबसे स्वाधिष्ट दूद के साथ हाथ से बनी मिल्कशेक से ज़्यादव स्वाधिष्ट कुछ नहीं होता है पर तुम्हे खाना बनाना नहीं आता एक स्वाधिष्ट कॉक्निल बनाने के लिए जरूरी नहीं है कि तुम्हें खाना बनाने में माहिर होना चाहिए यह वैसे भी स्वाधिश्ट बनेगा और इसके लिए एक दम सही कॉम्बिनेशन होगा विफ्ट क्रीम पिना विफ्ट क्रीम के कैसा मिल शेख? तडाम तेको कितना खुबसूरत है मैं भी इसे पिना चाहती हूँ जी नहीं, यह मेरा मिलक्शिक है और मैं किसी के साथ शेर नहीं करूँगा लालची, लेकिन मेरे पास एक बड़ी आइडिया है कि तुम्हें कैसे सबक सिखाए जाए तुम्हारी क्रीम इसमें मेरी मदद करेगी अब जो होगा इसके लिए तुम तियार हो जाओ जैक तुम्हें अपना चेरा देखना चाहिए जब तक तुम ठीक हो रहे हो, मैं जल्दी से तुम्हारा मिलक्शिक पी लेती हूँ तुम क्या कर रही हो, रुको, यह मेरा है मैं क्या पियोंगा, उफ अब मुझे बस अपने चेहरे से क्रीम चाटनी है यह सही नहीं है शायद यह सही नहीं है, लेकिन यह बहुत स्वादिस्थ है अब मैं अपने स्वादिश्ट खाना का दूसरा भाग शुरू करने के लिए तयार हूँ चॉकलेट बेरी चैक क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमें दिखाओ कि मैं उन्हें कैसे फैकती हूँ और पकड़ती हूँ आसाल अच्छा हुआ कि तुम इसे मेरे साथ शेयर करो मुझे क्यों शेयर करना चाहिए यह बहुत ही स्वादिश्ट है रुको मेरे बेरी कहा है वो अब ही मेरे उपर थी मैंने कुछ नहीं किया है पर तुम्हारे चेरे पर के चॉकलिट तो कुछ और ही बता रहे है चलो देखे कि तीखे सॉस के साथ तुम्हें बेरी कैसा लगता है मुझे लगता यह बहुत स्वादिश्ट होगा पकड़ लिया मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हें बेब को बनाना इतना असान होगा तो कैसा है स्वादिश्ट पेरी हाँ कुछ खास नहीं आउच कुछ गरबर है तुम्हें पता चल जाएगा कि दूसरों के ट्रेट चुराने का परिनाम क्या होता है आग बहुत तेज हो गई है इसे बुझाने का समय आ गया है चैक तुम जिन्दा तो हो ना हाँ लेकिन वो बहुत तीखा था अरे वाँ कितने स्वादिश्ट और सुन्दर कपकेक है मैं भी बहुत लखी हूँ क्योंकि मुझे बर्गर मिला है इतना बड़ा मुझे नहीं पता कि चॉकलेट डालने के बाद यह कितना स्वादिश्ट होगा पर मुझे लखता है कि अगर स्वादिश्ट बर्गर और स्वादिश्ट चॉकलेट को आपसे मिलाते हैं तो कुछ अद्बुत स्वाद मिलेगा चलो देखते हैं यह काफी घीनावना लग रहा है हाँ, यह बिकार है चीज, अलग-अलग दोनों बहुत स्वाधिस्ट है मुझे लगता है बर्गर को दूसरी तरफ से काटना चाहिए रुको, यह नियमों के खिलाप है तुम्हें इसे चॉकलिट की साथ खाना चाहिए बोरिंग, इतना स्वाधिस्ट खाना क्यों खराब करना मैं इसके बजाएं एक बर्गर और एक चॉकलिट अलग से लिना पसंद करूँगी लेकिन अगर जरूरी है तो फिर ची, क्या जंजट है मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं बर्गर और चॉकलिट को लेकर खुश नहीं होँगी तुम नहीं जानते कि अभी तुम्हारा चेरा कितना अजीब लग रहा है लेकिन मैंने सब कुछ निप्टा दिया और मेरे पास एक बहुती चाला की उजणा भी है लेकिन कोई भी चॉकलिट स्वादिस्ट कपकेट को खराम नहीं करेगी बल्कि उसे और अच्छा बनाएगी देखने में कितना स्वादिस्ट लग रहा है मैं केवल उन्हें खाऊंगी ये चाला की उजणा को अंजाम बेने का समय है अगर सुजी ने फैसला किया कि उ मुझसे ज़्यादा अच्छी है तो ये निशित रुप से इसके लिए भुक्तान करेगी चाक्रेट में थोड़ा सा केचप लुक्सान नहीं पोचाएगा कितना स्वादिस्ट है कास तुम समझ पाती कि मैं कितनी खुश हूँ मैंने कभी इतनी स्वादिस्ट कपकेक नहीं खाये है ओ, ओ, क्या हुआ केचप का स्वाद कापकेक पर अचानक से क्यों आने लगा क्योंकि ये केचप प्रैंक है मुझे लगता ये बहुत मज़ेदार है तुम्हें पता है कि वास्ता में क्या मज़ेदार है अपना चेहरा देखना जब उसमें बहुत सारे कैचप हो येलो ये क्या क्या तुम बीना मतलब के ये सब कर रही हो आप मैं तुम्हें कैचप दिखाती हूँ बस बहुत हुआ प्लीज इसे रोको मेरा मेकप खराब हो जाएगा एमा तुम्हें इसका फल भुगत ना होगा मेरे पास भी चॉकलेट है तो तुमने मुझे गंदा करने का फैसला किया है क्या तुम्हें लगता है मैं ऐसा नहीं कर सकती अब ये तुम लो अच्छा तो ये बात है अब तुम यह लो शर्म नहीं आती तुम्हें इन्हें शर्म आनी चाहिए कम से कम मैं ठक गई हूँ चलो दोस्ती करते हैं और पहला काम इस प्यारे छोटे गुत्ते को ड्रॉव करना है ओ ये कितना प्यारा है सूपर क्यूट और केवल उसे जो सबसे अच्छी ड्रॉव करेगा उसे यह मिलेगा तो फिर ऐसे क्यों बैठे हो समझ शुरू हो चुका है ठीक है चलो शुरू हो जाओ मैं कुत्ते को कैसे ड्रॉव करूँ तो शुरू करने के लिए सबी मेजर्मेंट्स ध्यान से लेने होंगे सारे एंगल्स और लाइन्स ठीक है यह मुश्किल नहीं है यह सही क्यों नहीं दिख रहा है पता नहीं वो दोनों क्या कर रहे है तुम यहां नहीं जाग सकती खोड़ ड्रॉव करो मेरे पास फिर भी सबसे अच्छे ड्रॉईं होगी तुम यह लगभग हो गया थोड़ा सा और मैं इसे अच्छे से ड्रॉव करती हूँ पहले आउटलाइन तयार कर लेती हूँ और फिर सारे काम तुम बे मतलब कोशिश कर रहे हो मैं सबसे बहतर करूँगी अब बस अंदर पूरा पेंट करना है चलो देखते हैं कुछ सही नहीं है ओ हाँ, मैं गुलावी कॉलर के बारे में कैसे भूल सकती हो चलो मेरे आर्टिस्ट, समय खत्म हुआ चलो चलो, अपने ड्रॉइंग्स दिखाओ हम तयार है हाँ, हमने काफी मेनत की है ओ डॉगी, अपनी आखें बंद करो तुम ऐसे बिल्कुल नहीं दिखती हो यहाँ क्या है? कुछ तो है, लेकिन यह उतना अच्छा नहीं है वाँ, यह तो डिक्टो कॉपी है हाँ, यह है हमारे विजेता पुरस कार ले लो ये, मैं जीत गई मैं हमेशा इन चैलेंज में हाट जाती हूँ इसे जल्दी ले लो, यह कितना प्यारा है हाँ, यह दुनिया का सबसे प्यारा डॉगी है सबसे प्यारा हाँ अठ अठाओ, अमें तुमें किसी को नहीं दूंगी क्यूटी पाई तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो, है न अरे, यह क्या कर रहे हो क्या तुमें कुट्टे को किस कर रहे हो यह क्या हो रहा है इसे रोख को मुझे बहुत गंदा लग रहा है छी, ठीक है यह लो अभी इसके साथ खेलो यह पूरा सपना था मेरा पूरा चेहरा थूप में ढग गया है उस कुट्टे ने मेरा सारा मेकप बरबाद कर दिया गुट, तुम बहु स्मार्ट हो दूसरा दौर और तुभारा काम है इस कैंडी स्लाइट को ड्रॉ करना अब मैं तुम्हें दिखाऊंगी कि यह कैसे काम करता है स्किटल्स को लेकर इसे यहां उपर रख देते है वा, यह कितने अच्छे से स्लाइट हो रहा है कूल आखी रिमोट और कैंडी फिनिश लाइन पर पहुँच गई हुरे मैं इसे जीतना चाहते हूँ आज यह हमारा पुरसकार है अच्छा, तो चलो समय शुरू हो गया है पुरसकार अच्छा है मुझे कोशिश करनी होगी तो यहां पेंसिल है, हाँ मैं यह लेता हूँ जाहिर तोर पर उनका इस्तिमाल इस तरह किया जाता है हाँ, मैं सही कर रहा हूँ ऐसा लगता है कि कुछ गरबर हो गया है मेरे हाथ उलज गया है अब मैं क्या करूँ इसे बनाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है आइडिया यदि दो रंगों के पेंसिल को साथ लेते हैं तो बहुत मस्त लाइन बना सकते हैं यह शानदार है यह बहुत बढ़िया लग रहा है मैं इस स्लाइट को कैसे ड्रा करूँ मुझे पता नहीं है यह बहुत अजीव है ऐसा लगता है कि यह काम कर रहा है मुझे लगता ही कि मैं ये राउंद हाट जाओंगी और समय समाप्त हो गया है दोस्तों पेंसिल नीचे रखो और अपनी ड्राइंग दिखाओ या क्या बनाया है? क्या या कुछ एब्स्ट्रेक्ट है? नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है आगे क्या है? ओ, एक सेकिन मेरे हाथ फस गये थे मुझे ठीक करने दो ठीक है? तुम उसमें बिजी रहो नेक्स्ट वाह! यह बहुत अच्छा है बदाई हो कम जीत गई? यहाँ आओ यहाँ, यहलो कैंडी पूरी स्लाइड अब तुम्हारी है वाह, बहुत बहुत धन्यवाद चलो, एक्सपेरिमेंट शुरू करें वाह, यह कितने अच्छे से रोल हो रहा है वाह, मुझे स्टिटल्स बहुत पसंद है और मेरे पास एक आइडिया है मुझे आ साई क्यों मुझे नोटिस नहीं करेगी? हाँ, यह बढ़िया है और भेशते रो यार, इतने सारे है मैं थोड़े ही लोंगी चलो फिर से, और फिर से, और फिर से स्वाधिश्ट, हाँ, हाँ, उसने मुझे नोटिस नहीं किया राउन नमबर तीन तुम्हारा काम इस ब्रैंड न्यू आइफोन को ड्रॉ करना है वाँ, कितना मासत है ये हाँ, तो चलो शुरू हो जाओ टाइमर चालू है हाँ, हाँ, चलो शुरू हो जाओ टाइमर चालू है, जल्ली करो मैं और इंजार नहीं कर सकती तो मुझे कहाँ से शुरू करना चाहिए मैं एक ब्रस पर थोड़ा गुलावी पेंट लगाऊंगा और एक रैक्टेंगल बनाऊंगा रुको, तुम क्या कर रही हो दिखाई नहीं दे रहा क्या मैं चाहती हूँ कि मेरी ड्राइंग एक दम असली की तरह दिखे एक पुराना फोन इसमें मेरी मदद करेगा अच्छे सुप्रेस करना है और लगता है मेरी योज़ना काम नहीं की चलो, फिर से कोशिश करते हैं क्या? ये काम क्यों नहीं खर रहा है? उफ, विर योज़ना फेल हो गई मुझे ड्राइंग करना बहुत पसंद है आइफून बनाने से आसान और क्या हो सकता है? थोड़ा सा यहाँ और बस छोटा सा काम बचा है ड्राइंग को काटना तो ध्यान से इस तरह आवा, क्या कर रही है? वो अपने ड्राइंग क्यों खराब कर रही है? बेशक, अजीव है? क्या, उसकी दर इतनी अच्छी ड्राइंग क्यों है? यह बहुत बुरा है मुझे कुछ तो करना होगा हाँ, पानी मेरे लिए सब कुछ करेगा अरे, यह क्या हुआ? तुमने बन पाने वाले कप को खोल क्यों दिया? मेरे पास सबसे अच्छी ड्राइंग होनी चाहिए तो तुम यह लो, तुमने क्या किया? ओ, यह कितना मज़ेदार था और समय खत्म हो गया है तुम लोग अपनी ड्राइंग दिखा यह एक फोन की तरह नहीं दिख रहा है और तुमने क्या बनाया है? खेर, थोड़ा बेटर है, पर नहीं और यह क्या है? वाँ, एक फोन जिसमें कवर भी है बहुत अच्छा, तुम जीत गई? हाँ, मुझे पता था यह मेरी गलती नहीं है कि मैं सबसे अच्छी हूँ खेर, चलो जल्दी मुझे फोन दे दो जरूर, यहलो प्लीज अरो, नहीं ध्यान से, प्लीज मुझे दे दो ओ, मैंने लिसे लगबग गिरा दिया था ओ, हाँ, यहलो मुझे मेरा फोन दो बढ़ना अच्छा नहीं होगा यह मेरा फोन है, दो किवाज आईफोन, तुम बहुत अच्छे हो मुझे तुम बहुत पसंद हो और मैं इसे बाहर केसे निकलू इस बाहर काम थोड़ा मुश्किल है यह पाने के लिए तुम्हे इस डॉल हाउस को ड्रॉ करना होगा हुरे, हाँ, मैंने हमेशा इसका सपना देखा है ठीक है, समय शुरू हो गया है बढ़िया, मुझे कहां से शुरू करना चाहिए क्या लो, एक पेंसिल या एक स्केश पें शायद पेंसिल ठीक होगी ओ माई गॉड, यह घर कितना सुन्दर है यह तो एक फेरी टेल से आया होगा उफ, यह इतना असान नहीं है नहीं, मुझे फिर से शुरू करना होगा पेंस, इससे शायद यह थोड़ा असान हो जो चलो, मैं इसे एक स्केश की तरह इस्तेमाल करूँगी इसे लाइन सीधी होगी अरे नहीं, मैं कुछ नहीं कर पा रही मेरे पास एक आइडिया है मेरे हाथों में उंग्लिया है, है ना यह कब काम आएंगी नहीं, यह अभी काम नहीं कर रहा है यह भयानक है क्या? वह इतनी आसानी से कैसे ट्रॉक कर रहा है अरे, तुम्हारी ड्रॉइंग इतनी सुन्दर क्यों है मैं नहीं जानता क्योंकि मैं बहुत जीनियस हूँ मेरे पास एक नई योजना है मुझे रेडी होना होगा अब मैं एक दम सिरियस हूँ शानदार मेरा आइडिया तो कमाल का है यह रहा मेरी ड्रॉइंग ना केवल रंगीन है बल्कि त्रीडी भी है और समय खत्म हो गया है अपना काम दिखा उमीद है कि तुम दोनों तयार हो हाँ क्या? यह क्या बनाया है? ठीक है? यह रहा मेरा घर इसना बोरिंग है ठीक उमेद है कि मेरा घर जित जाएगा यहाँ देखो वाह यह काफी अनोखा है और तुमने बहुत अच्छा काम भी किया है खुरे मैं जीत गई और तुम लूजर हो घर मेरा है मेरा सपना सच हो गया बहुत बहुत धन्यवाद मेरा लेकर जा रही हूँ अरे नहीं मेरी किस्मत ही मेरे साथ नहीं है ओके बाई जो मत घुरो जैक मैं पहले अपना डकन खोलती हूँ ओ यार यह क्या है यह सोने से बनी मिर्च की तरह देख रही है है रानी की बात है लगता है कि तुम सही हो मुझे इससे डर लगता है मैं यह बिल्कुल भी खाना नहीं चाहती शायद चोकलेट इस मिर्च को स्वादिश बना देगी पता लगाना ही पड़ेगा मुझे पूरी उमीद है कि मैं निराश नहीं होंगी यह अभी भी कुछ खास नहीं दिख रहा है मुझे शुप काम नाये दो जैक आशा है कि मुझे कुछ नहीं होगा चोकलेट का स्वाद तो बहुत अच्छा है लेकिन अब मुझे तीखा मैसूस हो रहा है मैं एकदम गर्म हो गई हूँ लग रहा है कि मैं जलने वाली हूँ मदद करो सूजी तुमको देखकर मुझे डर लग रहा है वेंडी यहाँ जल्दी आओ मैं तुम्हारे लिए गलास दूद लाई हूँ बहुत अच्छा यह एकदम वही है जो मुझे अभी चाहिए ओ कितना बढ़िया तुरन बेहतर लग रहा है सूजी कभी-कभी तुम क्या करती हो समझ नहीं आता तुम्हारी दूद की मुझ बन गई है एक सेकिंड रुकिए मैं सब कुछ रुमाल से पहुँच देती हूँ शुक्रिया अब तुम्हें आसे जा सकती हूँ इसे ले जाओ लगता है नौकर रखने से बहुत आराम हो जाता है जैक, अपना सिर गुमाना बंद करो और अपना धकन खोलो धकन के नीचे एक मिर्च है मुझे डर लग रहा है मुझे उमीद है कि चौकलेट तीखेपन के डिगरी को थोड़ा कम कर देगी मिर्च को ठीक से डालने की जरुवत है खेट, अब इसे खाने का समय है लेकिन मुझे अभी भी डर लग रहा है ठीक है, टाइम पास करना बंद करो मुझे एक खाना ही होगा वरना यह कभी खत्म नहीं होगा क्या तुम्हें ठीका नहीं लग रहा है? नई, सब कुछ ठीक है मैं बिना किसी बात के चिंति था ओ मा, मेरे पुरे मुँ में आँग लग गई है लगता है मैंने थोड़ा जल्दी बोल दिया कितना भयानक बसे चिलाओ मत जैक सुनारी मचली? तुम कितनी लखी हो मॉनिका इसे करीब से देखो यह और भी अच्छी लगेगी पानी, मुझे जल्दी पानी चाहिए मुझे अभी एक्वेरियम दे दो नहीं तुम्हें मर जाओंगा तुम क्या कर रहे हो जैक यह मेरी सुनारी मचली का एक्वेरियम है फ्यू, कितना अच्छा मैं काफी बेहतर मैसूस कर रहा हूँ मेरे मुझे क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा है छी, मचली मैंने इसे लगभग निगल लिया था यह कितना भयानक था पता नहीं वो कहां चला गया है मैं यहां हम सूजी तुम्हें इतनी देर इंजार कराने के लिए माफ करना ओ, यह गलती से चेरे पर चिपग गए चलो, दिखावा करते कि कुछ नहीं हुआ है जैक, अब समय आ गया है कि हम अपने नए डिश देखे इस बर्गर पे तो बाल है छी, कितना घिनावना ऐसा लग रहा है जैसे इसे कचले से कोई निकाल कर लाया हो और मेरे बर्गर को कीमती पर्थरों से सजाया गया है यह बहुत महंगा लग रहा है मेरे तुिल्ना में पक्का बेहतर है इससे बाहर फैक देना चाहिए मुझे उल्टी हो जाएगी, मैं यह नहीं खा सकता हूँ हाँ, यह सच में बहुत गंदा है चलो कुछ ताजी हवाले सोजी, तुम्हें मेरे चेरे पाप पोफिम नहीं छी रखना चाहिए था माफ करो, मुझे लगा कि तुम्हें यह पसंद आएगा ठीक है, ठीक से खाने का समय हो गया है तुमने मुझे एक शांदार आइडिया दिया मेरे बर्गर को धोने की जर्वत है मेरे पास ब्रश और साबुन है बस मुझे और क्या चाहिए इसके बाद यह नए जैसा अच्छा हो जाएगा और मैं इसे खालूँगा फिंता मत करो, मैं सारी एक्स्ट्रा चीजें हटा दूँगा देखो, लगवा कोई जान नहीं बचा है साफधान रहो जैक, तुम इसे मुझे पर रूर आ रहे हो वाह, मैंने कर लिया अब बर्गर खा सकते हैं मेरा पर्फिम अभी उसकी जगा लगा दो माप करो, मैं चाहता था कि बर्गर को एक अच्छा स्वाद मिले ओ, शानदार खुश्बू है चॉकलेट फाउंटिन में मेरी डिश को डुबाने का समय आ गया है और अब इसे खा सकते है मुझे यकीन है कि इसका स्वाद कबाल का होगा मेरी इतनी मेहनत ऐसे बरबाद नहीं होगी ओ, क्या कोमल बन है, चबर्दस्ट सूजी, इसे कहते हैं पाक कला जैक, तुम चॉकलेट में ढखे हुए हो मुझे फर्क नहीं पड़ता वो की बात यह है कि यह बहुत स्वादिस्ट है मैं और भी चॉकलेट डालूँगा मुझे यकीन है कि यह मेरे बरगर को बहतर बना देगा वाह, मुझे अपनी खुशी को बताने के लिए शब नहीं मिल रहे है मैंने नहीं सूचा था कि एक साधरन बरगर इतना अच्छा हो सकता है मैं तुम्हारा नैप की नेरा हूँ मुझे अपना चेहरा फोंचना है अब बेतर है, अब तुम चलो ठीक है, मैं तयार हूँ देखते हैं मेरे बरगर को में किस तरह की फिलिंग है वाह, ताजा नोट, खराम नहीं है अरे वाह, यह अच्छा लग रहा है मुझे भी यह पसंद है पर पता नहीं अगर नोटों पर चॉकलेट डालेंगे तो क्या होगा बहुत अच्छी खुश्भू आ रही है मुझे आसा है कि स्वाद मुझे निराश नहीं करेगा ओ हाँ, मैं तो अपनी उंगलिया चाटती रह जाओंगी मैं इसे शांती से नहीं देख सकता मैं भी इसे चकना चाता हूँ मुझे माफ करो जैक, लेकिन तुम पहले ही अपना बर्गर खा चुके हो मैं जानती हूँ क्या करना है बर्गर को और भी अच्छा बनाने के लिए मैं उसके उपर चॉकलेट डालूँगी जड़ा देखो, यह चॉकलेट के साथ कितना स्वादिश लग रहा है मैं इसे खाने का इंजजार नहीं कर सकती इसमें कोई शक नहीं कि यह बहुत स्वादिश्ट होगा सुनहरा बन तो ला जवाब है पता नहीं यह किस चीट से बना है शायद असली सोने से बना हो मेरे जीम में पानी आ रहा है सूजी फ्लीज थोड़ा दयालू बनो, मेरे साथ शेयर करो बहाँ देर हो चुकी है मैंने पहले ही सब कुछ खा लिया है ओ, मेरे पेट में कुछ गरबर है मुझे माफ करना मुझे अभी बाहर निकलने की आविशक्ता है लगता है कि सोना ठीक से पच्ता नहीं है यह अच्छा है कि ट्वालेट पास में है मैं और बरदास नहीं कर सकती क्या थेज रोशनी है वे कहां से आ रहे है सूदी, वहाँ क्या हो रहा है मुझे देखने की जरुवत है अब मेरे लिए बहुत बेहतर हो गया मुझे अपने पूरे शरीन में हलका पर महसूस हो रहा है आओ, देखे कि यहां क्या है मुझे आशा है कि मुझे अपने लिए कुछ उपयोगी मिलेगा वाँ, मुझे अपने आखों पर विश्वास नहीं हो रहा है यहां बहुत सारा सोना है मैं ये सब अपने लिए ले सकता हूँ अब मैं आमीर हूँ ओ, मैंने नहीं देखा कि आप भी यहां है मत देखो हमें इन खजानों को ततकाल छिपाने की जरुवत है कोई नहीं जान सकता कि वे कहां है जैक, तुम बैठे क्यों हो, ढकन खुलो तुम सही हो सूजी समय बरबाद करने की जरुवत नहीं है मेरे पास लॉली पॉप है कितना अच्छा है, मुझे मीठा खाने में कोई आपती नहीं है तुम सच में भागेशाली हो, पधाई हो मैं पूरी तरह से भूलिया मुझे लॉली पॉप पर चौकले डालने की जरुवत है मुझे यकीने की एक असली स्वादिस्ट बम होगा मैंने पहले कभी एक कोशिश नहीं की है चौकलेट और लॉली पॉप सबसे अच्छी जोड़ी है जिनके बारे में मैं सोच सकता हूँ ओ हाँ, मैंने गलत नहीं सोचा एक दम बढ़िया मुझे भी बहुत भूख लगी है मैं यह देखने की लिंजान नहीं कर सकती कि मुझे क्या मिला है वाँ, ऐसा लगता है कि मेरा लॉली पॉप किम्ती पत्तरों से बना है उसे देखो, यह चमक अंधा कर रही है वाँ, तुम्हारा लॉली पॉप बहुत किम्ती होना चाहिए काश मैं उसे पाता मुझे यकिन है कि यह चॉकलेट के साथ अब विश्वस्ने रूप से स्वाधिस लेकलेगा हम जल्दी पता लगा लेंगे मैं पहले खा रही हूँ ओ, सूपर, यह मेरी अपिक्छा से भी बहतर है ओ, मुझे लगता है कि लॉली पॉप मेरे मुँ में फस गया है मैं उसे किसी भी तरह से नहीं समझ पा रही हूँ क्या करूँ, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है हमें कोई रास्ता निकालना होगा शुरू करने के लिए मैं अपने लॉली पॉप पर करीब से नज़र रखूँगी देखते हैं उसके अंदर क्या है हाँ, मुझे क्रिस्टल दिखाई दे रहे है यह बहुत मजबूत है इसे क्रुपडों में तोड़ा नहीं जा सकता खेर, मैं वास्ता में लॉली पॉप खाना चाहती थी जैक, मेरे पास एक आइडिया है चलो, हम दोनों स्विच करते है यह एक अच्छा आइडिया है मैं सहमत हूँ मैं हमेशा से हीरा लॉली पॉप लेना चाहता था बदले में तुम्हें मुझे अपना देना होगा जैक, जल्दी करो मैं जार करते-करते ठख गई हूँ ओ, हाँ, माफ करना हीरे ने मेरा सारा ध्यान खीच लिया था ये लो, सामाने लॉली पॉप अब तुम्हारा है ओ, वो तुम्हारी लार में ढकी हुई है ये तो बहुत खराब है मुझे तुरंट अपना हाथ पोचना होगा अब या बहतर है मुझे मेरा लॉली पॉप वो अपस दे दो मैं इसके बारे मैं नहीं सोचूँगा हमने एक डील की थी अपने हाथ मुझ से दूर करो सूजी बस इतना ही मैंने इसे अपने मुँ में डाल लिया है अब तुम्हें निश्यत रूप से लॉली पॉप नहीं मिलेगा पारे नहीं मैंने तुम्हारे साथ डील क्यों किया जै वाह इतना किंपी है अब मेरे पास हीरा है इसे छिपा कर रखना होगा बधाई हो मैं हमारे नए ट्रिश देखने के लिए इंतिजार नहीं कर सकती चलो मैं पहले देख रहा हूँ यह क्या है यह एक शेल जैसा दिखता है यह सुन्दर दिख रहा है क्या तुम इसे खोलने की कोशिश कर सकते हो ओ यह उतना आसान नहीं है जितना पहली नजर में लग रहा था मेरे पास उतनी ताकत नहीं है मुझे यह भी नहीं पता की क्या करना है जब तक मैं अपनी ढकन खोल रही हूँ तुम इसके बारे में सोचो गुड लग सूजी रुको, देखो शेल अपने आप खुल रहा है वाँ, अविश्वश्निया अंदर एक मोती है क्या सर्प्राइज है मैं बहुत खुश हूँ लेकिन मोती असली जैसा नहीं दिख रहा यह बहुत बड़ा और मुलायम है ओ, यह गमी आख है मैं निराश हूँ मुझे धोखा दिया गया है यहाँ पमान जड़क है हाँ, यह अच्छा तो नहीं था केवल एक अच्छी ख़बर है मैं यह गमी खा सकता हूँ यह बहुत अच्छा दिख रहा है आशा है, स्वाद निराश नहीं करेगा वाह, अंदर बहुत जैम है सूपर मुझे भी गमी खाना है मुझे लगता है तुम और भी भागेशाली हो यह मोटी से बहतर है शायद शेल वे कुछ और है ऐसा लगता यह खाली है सौरी, सोजी, देखो यह एक समुदरी वार है यह कैसे बखवास है जैक खैर, तुमने अपने उंगली दबा ली है मुझे पता था कि यह इस तरह खत्म होगा वाँ, यह क्या है एरो उस दिशा में इशारा कर रही है चलो जल्दी दोड़ो, वाँ कुछ है इतना बड़ा शेल विश्वास नहीं हो रहा है वाँ, यह एक मोती भी है यह बहुत अच्छी दिख रही है मुझे आसाइके से खाया जा सकता है शायद यह भी गमी से बना है मीठा लगता है हमें इसका पता लगाने और इसकी जाज करनी की आवशकता है मैं पहले से इस जगह के लिए दोड़ रही हूँ मुझे भी शेल को देखना है वाँ, यह बहुत बड़ा है क्या मुलायम तक ये है मुझे लगता है कि मैं यहाँ लेट सकता हूँ ओ हाँ, यह बहुत आराम दायक है मुझे लगता है मैं एक जपकी लूँगा चुनोती ने मुझे ठका दिया मदद करो, शेल बंद होने वाला है आरे नहीं, शेल मुझे खाना चाता है उन्हें चॉकलेट से भरा जा सकता है मुझे लगता है कि यह बहुत सुईधा जड़क होगा मैं कितनी चतुर हूँ यह एक शानदार आइडिया है बहुत अच्छा, अब मैं खा सकती हूँ चॉकलेट, चॉकलेट की साथ अच्छी तरह से जाता है यह दिन का सबसे अच्छा खाना है अब सोस की जैक नहीं देख पाया उसे यह बहुत पसंदा आता बस उंगलिया चाटने लाइक यह आवाज कहां से आ रही है जैक की आवाज की तरह लग रहा है मदद करो, मुझे यहां से जाने दो जैक एक मरमिट बन दिया है आज आदी, मुझे फिर से लाइट दिखाई दे रहा है मेरी तस्विर मतलो सूजी यह कोई नहीं देख सकता प्लीज, रुख जाओ